Alright, hello friends, welcome to AR squad YouTube channel. मेरा नाम है आयुष राठी और ये हमारा top comments का एक और नया एपिसोड है जिसमें मैं आपके सामने दोबारा से कमेंट्स लेने वाला हूँ। पूरे हफ्ते आप लोगों ने जो अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स किए हैं चैनल के अंदर में, कुछ क्वेश्चंस आप लोगों ने पूछे जिसका मैं जवाब दूंगा, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स है जिस पर मैं रिएक्ट करूंगा, ठीक है। तो ये हमारा top comments का एक और नया एपिसोड है जो हर संडे को आता है। इसकी अलग से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है top comments की, जो आप लोगों को प्लेलिस्ट सेक्शन में दिख जाएगी। वहां से आप लोग जाकर के बाकी भी एपिसोड्स देख सकते हो। और हर संडे हमारे पास में top comments का एपिसोड आता है और सारे एपिसोड्स हमारे पास में top comments की प्लेलिस्ट में ऐड होते जाएंगे, ठीक है ना। तो जल्द से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके AR squad का हिस्सा बन जाओ। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। ओके, सो यहाँ पर यार मैंने बहुत सारे कमेंट्स ले लिए हैं, 16 के आसपास मैंने कमेंट्स ले लिए, 15-16 कमेंट्स ले लिए। यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, एक एक कमेंट मैं यहाँ पर आप लोगों के सामने लूंगा। अगर आपका कमेंट यहाँ पर मिस हो गया है तो सॉरी यार, अगले हफ्ते हो सकता है आपका कमेंट आ जाए या फिर आगे कभी आपका कमेंट आ जाए। कोशिश करता हूँ मैं अच्छे अच्छे कमेंट्स पिकअप करने की, तो जो भी यूनिक कमेंट्स होते हैं, थोड़े अच्छे कमेंट्स होते हैं जिनमें मेरा रिएक्शन या फिर रिप्लाई बनता है, वो सारे मैं लेने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। सो यहाँ पर सबसे पहला कमेंट है वो है हर्ष भाई का। यहाँ पर कह रहे हैं yes your old AR vibe is next level, #AR squad will go to the next level soon. तो हमारे पास में 75 के सब्सक्राइबर्स जो हुए थे तब की ये बात है। हमारे पास में शायद पिछले top comments का ये कमेंट है कि यार जो हमारा पुराना AR vibe है, ठीक है, उसको मैं वापस से लाने की कोशिश कर रहा था काफ़ी टाइम से, एंड 90% जो चीज़ें वो वापस से आ चुकी है। इनफैक्ट बहुत तगड़े लेवल पे आई है। पूरा का पूरा महीना हमारे पास में जो है बीतने को आया है। जनवरी 1 से मैं डेली 2 वीडियोज़ मिनिमम अपलोड कर रहा हूँ और हर रोज़ एक ट्रिक वीडियो आ रही है रात को मेरे सोने से पहले। कई बार सुबह 4 बज जाते हैं उसको अपलोड करने में, लेकिन वो डेफिनेटली आ रही है। एंड जो कंसिस्टेंसी है एंड बहुत सारे एस्पेक्ट में जो है पुराना AR vibe जो है वापस आ चुका है। Thank you so much Harsh भाई and thank you so much to all of you. नीचे पल्लव बैनर्जी का भी साथ में कमेंट लिया मैंने, AR squad rocks, AR squad will rule. सिर्फ रॉक से काम नहीं चलेगा, रूल करना पड़ेगा तब मजा आएगा। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है सोगतो दास का, कह रहे हैं सर क्या 2 मंथ्स में WBJEE की प्रिपरेशन के लिए काफ़ी है? देखो मैं पर्सनली WBJEE की <coughs> कोई खास प्रिपरेशन करके नहीं गया था, मेरी 849 रैंक आई थी। अब डिपेंड ये करता है ना कि आपने क्या JEE के लिए प्रिपेयर किया है। थोड़ा बहुत भी अगर किया तो WBJEE के लिए बहुत आसान है करना, लेकिन अगर आपने कुछ भी नहीं किया है तब भी आप 2 महीने में WBJEE के लिए प्रिपेयर कर सकते हो, अगर आपने बेसिक बोर्ड लेवल का भी पढ़ा है तो। अब अगर आप बोलोगे कुछ भी नहीं पढ़ा, ना बोर्ड का पढ़ा ना JEE का पढ़ा, कुछ भी नहीं पढ़ा, ठीक है, तब 2 महीने में करना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। बेसिक्स आपके अगर क्लियर हो तो WBJEE 2 महीने में आप बहुत अच्छा जो है फोड़ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है मुमताज बेगम का, कह रहे हैं भैया 75K पे एक गाना हो जाए प्लीज। देखो यार 75K पे गाना नहीं आएगा और ना ही 100K पे आएगा, ठीक है। मतलब 100K का पता नहीं, but I don't think so आएगा। The reason being कि I am not happy with this. मतलब ये 70,000 75,000, मतलब the amount of जो मेरा विजन है, जितना बड़ा मेरे को चीज़ें करनी है और जितना मेरे को मैंने हार्डवर्क दिया है पिछले 4-5 सालों में, और जो मैंने गलतियां भी करी है कई बार चैनल के ऊपर मैं सही से काम नहीं किया, आफ्टर ऑल those things ये 75 के 100 के अब ये सबसे मैं ऊपर उठ चुका हूँ, ठीक है। मतलब लिटरली मैं बहुत ऊपर उठ चुका हूँ। तो मेरे को 75K पे मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था आप लोगों को thanks करने के लिए, एंड that's it. उसके अलावा मैंने कोई खास सेलिब्रेशन नहीं करी, कुछ भी नहीं करा, because मेरे लिए उतना मायने नहीं रखता है। 100K भी जब हो जाएगा हमारा तो मेरे लिए उतना मायने नहीं रखने वाला है, because ये 75 के, 100 के, 50 के, 10 के ये सब सेलिब्रेट करते करते मैं बूढ़ा हो जाऊंगा, ठीक है ना। सो अब मेरा जो गोल्स है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है एंड उसको बहुत जल्दी जल्दी जो है मेरे को अचीव करने का यहाँ पे, तो इसलिए गाना वाना नहीं आएगा। एंड <coughs> अभी वैसे भी एग्जाम का सीज़न है, तो कोर्सेज में बिजी हैं, आप लोगों के साथ में यूट्यूब वीडियोस बनाने में बिजी हैं, तो बाद में कभी मन होगा तो फिर गाना वाना कभी आ जाएगा बाद में, है ना। गाना का तो एक सेपरेट चैनल भी आएगा लॉन्ग टर्म में, आप चिंता मत करो। गाने को लेके हम लोग बहुत कुछ करेंगे AR squad और AR के अंदर में। गाना का हो सकता है कुछ एक नया चैनल कभी आ जाए AR music नाम से या फिर कुछ और नाम से, ठीक है, तो वो डेफिनेटली आएगा बाद में, लेकिन अभी हमारा जो पूरा का पूरा फोकस है वो सिर्फ और सिर्फ AR squad channel पे है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है पार्कर वेलन का, कह रहे हैं भैया आपको देख के पॉजिटिव फीलिंग एंड मोटिवेशन आ जाता है, अब तो पेपर फोड़ ही देंगे भैया। देखो यार, पेपर फोड़ो डेफिनेटली <coughs> पॉजिटिव फीलिंग आता है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन मैं बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि फोड़ के मेहनत करो। फोड़ के जिस दिन आप मेहनत करने लग गए उस दिन पेपर फोड़ देंगे, पेपर फोड़ देंगे, जगह जगह लिख के रखते हो, जगह जगह मोटिवेट होते हो, वो चीज़ आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो हमेशा फोड़ के पढ़ाई करो, अपने आप पेपर फूट जाएगा। हम कई बार गलती करते हैं, हो सकता है आप ना कर रहे हो, मैं जनरल सजेशन दे रहा हूँ बच्चों को। हम कई बार फोड़ देंगे के चक्कर में क्या करते हैं, हम साइकोलॉजिकल लेवल पर IITian बन जाते हैं, लेकिन रियलिटी के लेवल पे हम बहुत पीछे होते हैं। जैसे मैं आपको अपना एग्जांपल दूं, मैं अपने तकिए में, अपने घर के शीशे में, हर जगह AIR1 AIR1 लिख के रखता था, all India rank 1 in IIT, ये मेरा सपना हुआ करता था, ठीक है। उस लेवल का मेरा होता था। और कोई अगर मेरे को ये बोल देना कि भाई तू कैसे लाएगा, नहीं ला सकता, अबे ऐसे कैसे नहीं लाऊंगा, एग्जाम के 2 महीने पहले भी, 2 साल कुछ पढ़ाई नहीं करी ढंग से, फिर भी 2 महीने पहले भी ख्वाब वही होता था AIR 1 लाना है। तो that is unrealistic thought जो हम डेवलप करते हैं इस फोड़ दे वर्ड के साथ में। तो डेफिनेटली फोड़ो, लेकिन फोड़ के पढ़ाई करो, ठीक है। थॉट ये होना चाहिए कि फोड़ के पढ़ाई करेंगे। अगर आप उस थॉट पे बिलीव कर रहे हो then आपका एग्जाम भी जो है वो फुटेगा, अदरवाइज थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है सुजेश का, कह रहे हैं JEE main और WBJEE वाला कोर्स में डिफरेंसेस क्या है? I have already purchase JEE Main course. देखो यार, हमारे पास में JEE main का कोर्स है, नीट का कोर्स है, mhtcet का कोर्स है, WBJEE का कोर्स है, comedk का कोर्स है, VITEEE का कोर्स है, bitsat का कोर्स है, फलाने का कोर्स है, डिमका का कोर्स है, बहुत सारे कोर्सेज हैं। डिफरेंसेस सब में ये है कि जैसे WBJEE का जो पैटर्न है और WBJEE के जो क्वेश्चंस है वो तो WBJEE के है ना, JEE main का जो पैटर्न है, JEE main के जो क्वेश्चन JEE main के हैं। तो WBJEE के कोर्स में WBJEE के क्वेश्चंस लिए जाते हैं, WBJEE के जो मार्किंग पैटर्न होता है उसके हिसाब से सारी चीज़ें बताई जाती है और स्टडी टेक्निक्स आपको बताए जाते हैं। JEE main में आपको JEE main के हिसाब से सारी चीज़ें बताई जाती है। बिटसैट का अलग पैटर्न होता है, तो बिटसैट अलग नंबर के होते हैं, तो बिटसैट के अलग पैटर्न होते हैं, अलग सारी चीज़ें होती है। थोड़ा बहुत सिलेबस भी अलग अलग होता है, मतलब थोड़ा इंग्लिश विंग्लिश आ जाता है, किस तरीके से सारी चीज़ें टैकल करनी है, सब एग्जाम्स का अलग अलग होता है। सो <coughs> आपको सारा कोर्स लेने का जरूरत नहीं है, बट अगर आप फोकस्ड हो लेट से JEE main और वेबजी में, तो दो आप ले सकते हो, ठीक है। अब इसके अलावा मान लो आप और बैकअप के लिए मान लो VITEEE दे रहे हो या कुछ दे रहे हो और वो आपको पता है कि आपका इन दोनों में से ही हो जाएगा, तब आपको उसकी कोर्स लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको उन उन एग्जाम्स के कोर्सेज लेने चाहिए जो आपको गारंटी है, मतलब इसमें आपको चाहिए ही चाहिए। मतलब जैसे मेरे टाइम पे क्या हुआ था, मैं VIT का एग्जाम बस ऐसे ही दे दिया था, मुझे पता था मैं VIT किसी हाल में नहीं जाने वाला हूँ, क्योंकि मेरा जो है JEE main मेरा पूरा टारगेट था, NIT IIT target था। बिटसैट का मैंने फॉर्म भरा था, मैं एग्जाम देने ही नहीं गया था क्योंकि मेरे 15,000 रैंक ऑलरेडी आ चुके थे और बहुत सारे पर्सनल रीजंस भी है जिसकी वजह से मैं बिटसैट देने नहीं गया था। सो अगर ऐसा कोई सीन है तो आपको मल्टीपल कोर्सेज लेने की जरूरत नहीं है, आप बस ऐसे ही दे रहे हो ना एग्जाम। बट अगर ऐसा सीन है कि नहीं आपको रैंक चाहिए, आप सीरियस हो, then आपको इंडिविजुअल सारे कोर्सेज लेने चाहिए। आप जिस जिस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तभी आपको जो है मैक्सिमम बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाला है। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है राजेश शर्मा का, कह रहे हैं भैया कोर्स लिया हुआ है आपका, यूट्यूब से भी देखना है क्या ट्रिक्स? यूट्यूब से जरूर देखना है। कोर्स के अंदर में आपको डिटेल्ड एनालिसिस दी हुई है, डिटेल्ड आपका ब्रेन का जो एक फॉर्मेशन है वो डेवलप होता है कोर्स से, और आपको लेटेस्ट पेपर के अंदर में आपको कोर्स के अंदर में ट्रिक्स दिखता है। बट यूट्यूब पे आपको पुराने पेपर्स के अंदर में दिखता है जो फ्री प्लेलिस्ट है, लेकिन वो हेल्पफुल है आपके प्रैक्टिस के लिए। और यूट्यूब पे फायदा ये है कि आप बहुत सारे एग्जाम्स के वीडियोस देख सकते हो। जैसे आप अगर मान लो जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप जेई के साथ साथ जितने स्टेट एग्जाम्स है उसके भी ट्रिक्स देख सकते हो, या अगर आप मान लो WBJEE के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप WBJEE के साथ में JEE, BITSAT सबके ट्रिक्स देख सकते हो यूट्यूब पे। तो यूट्यूब पे आपको बहुत ज़्यादा वैरायटी मिल जाती है फ्री में, और कोर्स से आपका जो माइंडसेट डेवलप होता है वो नेक्स्ट लेवल होता है। तो यूट्यूब आपको छोड़ना नहीं है, यूट्यूब के ट्रिक्स की प्लेलिस्ट जरूर से आपको देखना है, चाहे आप कोर्स के बच्चे हो चाहे आप बच्चे कोर्स के ना हो। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है अरसलान का, कह रहे हैं सर मैं भी कोर्स लेना चाहता हूं, क्या सच में मार्क्स इंक्रीज होगा? भाई देखो, मैं यूट्यूब पे टाइम पास कर नहीं रहा हूं, टाइम वेस्ट कर नहीं रहा हूं। आप जो भी बच्चे नए आते हो ना मेरे चैनल में, आप 50-100 वीडियोस देखो मेरी, देखने के बाद आपको समझ में आएगा मैं किस लेवल पे ऑनेस्टी की बात करता हूँ, कितना ऑनेस्ट मैं रहता हूँ, ठीक है। मतलब मैं लिटरली यार आप लोगों को एक एक चीज़ ऑनेस्टली बताता हूँ और मैं करके दिखाता हूँ। कोर्स के अंदर में तो मैंने लाइव करके दिखाया, लाइव ट्रिक्स, ठीक है। यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ तो फिर भी लिख के पहले फिर बनाता हूँ। कोर्स के अंदर मैं लाइव बनाया, JEE main के कोर्स में W live tricks बनाया, मतलब ठीक है, मतलब ऑन the spot बिना पेपर देखे ऑन the spot मैंने करके बच्चों को दिखाया। भाई मार्क्स इंक्रीज होता है, उस लेवल की चीज़ें अचीव करी हुई है मैंने और काफ़ी सारे बच्चों को कराई हुई भी हैं। तो आप अगर चीज़ों को सीखोगे, अगर आप पहली बार आए हो चैनल में तो आप थोड़े वीडियोस देखो, आपको समझ में आएगा कि मार्क्स इंक्रीज होता है या नहीं होता है। आप डाउट मत करो, अगर मैंने कह दिया ना कोई चीज़ तो समझ लो मैं सच कह रहा हूँ।
और जब तक आपको मेरे पे विश्वास नहीं हो तब तक आप सिर्फ मेरी फ्री की वीडियोस देखते रहो, कोर्स लेने का बिल्कुल भी मत सोचो। जिस दिन विश्वास होगा उस दिन सोचना कि अच्छा आप कोर्स लेना है या फिर नहीं लेना है। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है शदाब आलम का, कह रहे हैं <coughs> भैया मेरा भी आपकी तरह हाल हो गया है, सिर्फ लेक्चर देखने में पूरा दिन जा रहा है, ना ही क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रहा है एंड ना ही रिविजन, कभी कभी डर सा लगता है। भाई एक बात बताओ, शदाब आलम हमारे कोर्स के स्टूडेंट है, मैं थोड़ा मजाक कर रहा हूँ। शदाब आलम, मैंने ये तुमसे कब कहा कि मेरी ऐसी हालत थी? हैं? मैंने तुमसे कब कहा कि मुझे डर सा लगता था? मैंने तुमसे कब कहा कि मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करता था? ठीक है, ये हालत मेरी नहीं है, ये हालत सिर्फ तुम्हारी है। मेरी बिल्कुल ऐसी हालत नहीं थी। मैं लेक्चर देखता था, लेकिन लेक्चर मैं तब देखता था जब मैं कोचिंग मिस करता था। ठीक है, मैं कोचिंग में एनरोल्ड था, लेकिन मैं कोचिंग पूरा का पूरा बंक करके मैं लेक्चर देखता था यूट्यूब पर। और मैं लेक्चर कैसे देखता था? मैं रैंडमली खुद से सर्च करके लेक्चर देखता था, ना कि कोई ऐसे, मतलब मैं यूट्यूब पे सर्च करता था अपना टॉपिक्स और फिर खुद से लेक्चर खोज खोज के अलग अलग टीचर्स के देखता था। कोई ऐसा नहीं कि इधर से पढ़ रहे इधर से पढ़ रहे इधर से, नहीं, ऐसा नहीं। फिर मैं डरता भी नहीं था और क्वेश्चंस मैं बहुत प्रैक्टिस करता था। तो ये सारी गलतफहमी है, मेरी ऐसी सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं थी। मैं क्वेश्चंस पे बहुत ज़्यादा जोर जो है लगाता था। हाँ, ये अलग बात है <coughs> कि मैंने लास्ट के टाइम पे बहुत ज़्यादा पढ़ाई करी थी, बट क्वेश्चंस प्रैक्टिस की आदत मेरी काफ़ी पहले से ही जो है लग गई थी। नेक्स्ट हमारे पास में है विशाल साहू का, भैया पेमेंट पेटीएम वाला ऑप्शन नहीं होगी क्या? यार देखो, जो रेजर पे का आपको लिंक दिया रहता है ना, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको जेईई मेन के कोर्स का एटलीस्ट लिंक दे दूंगा और व्हाट्सअप लिंक दे दूंगा, आप जिससे हमारे टीम से बात करके कोई और कोर्स में अगर एनरोल होना चाहो तो आप मैसेज करके पूछ के पेमेंट लिंक लेके एनरोल कर सकते हो। पेटीएम का क्या है ना, पेटीएम का यूपीआई मिल जाएगा आपको, वॉलेट में शायद पेटीएम ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है यार, आप पेटीएम नंबर ले लो ना। आपको हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो कोर्स का पेज रहता है, कोर्स का लिंक रहता है, उसके साथ में व्हाट्सअप लिंक भी तो रहता है, उस पर क्लिक करके हमारी टीम को बोलो भैया ये कोर्स चाहिए, पेटीएम नंबर दो, आपको नंबर दे देगी हमारी टीम, आप जो पेमेंट कर लो और बस आपका एडमिशन हो जाएगा उसके बाद में। तो क्यों टेंशन ले रहे हो आप, मैसेज कर लो ना, ठीक है। पेटीएम, फोन पे, गूगल पे, फलाना पे, ढिमका पे, QR code, सारे ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। आपका डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड सब अवेलेबल है, सब कुछ हो जाएगा। अनुराग सिंह कह रहे हैं भैया is it fruitful to take your course? No, it is vegetable full. Next हमारे पास में कमेंट है यहाँ पे मदन गोपाल का, कह रहे हैं भैया bro before solving every question these days I try to guess the answer first using tricks and then solve it and usually it's matching with the correct answer 80% times, thanks bro. So ये चीज़ होती है। अब जैसे ये मदन गोपाल है ना, इसने बिलीव किया, इसने अप्लाई किया, इसने सोचा कि भाई सामने जब बंदा सिखा रहा है, खुद आईआईटी क्रैक किया है, खुद एनआईटी त्रिची से पढ़ा है, ठीक है, हालांकि आईआईटी में ट्रिक वगैरह ज़्यादा नहीं लगेंगे, बहुत ही रेयर कभी लगेंगे, बट सामने कोई बंदा है जो पढ़ा लिखा है, जो आपको चीज़ें सिखा रहा है, तो शायद उसमें कुछ बात होगी। जब सिखा रहा है और एक दो एपिसोड में नहीं सिखा रहा है, 300 एपिसोड अब होने को आए ट्रिक्स के, तो इतने टाइम से सिखा रहा है, तो उस पर बिलीव करो, बिलीव करो तो चीज़ों को देखो ध्यान से, सीखो, सीखने के बाद अप्लाई करो, आपके ऊपर भी अप्लाई होगा, जैसे मेरे ऊपर अप्लाई हुआ आपके ऊपर भी होगा, सब बच्चों के ऊपर अप्लाई होगा। बस उस चीज़ को आपको सीखना है, जैसे मदन लाल ने सीखा, वेरी गुड मदन लाल।
मदन लाल बोल रहा हूँ मैं, मदन गोपाल है ना, गोपाल मेरे पापा का नाम था, है ना, Madan Gopal Paul. Okay, next हमारे पास में कमेंट है अतुल वर्मा का, कह रहे हैं following your JEE Mains course and getting nice response, highly recommended. Thank you so much Atul यार। और जितने भी बच्चे हैं जो हमारे कोर्सेज में एनरोल्ड हो चुके हैं, ठीक है, अभी तक मैंने ऐसा कोई गूगल फॉर्म आप लोगों को नहीं भेजा है जिसमें आपका फीडबैक ले सकूं, ठीक है। अभी मैं देखना चाहता हूं कि आप खुद से कितना ज़्यादा फीडबैक देते हो, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से वीडियोस के नीचे में फीडबैक दो इस तरीके से जैसे अतुल ने दिया, और भी बहुत सारे बच्चे फीडबैक देते रहते हैं। बाद में कभी होगा तो आपका जो है गूगल फॉर्म भर के आप सबके फीडबैक जो है मैं लेने की कोशिश करूंगा, ताकि एक प्रॉपर वे में मेरे साथ सबके साथ फीडबैक रहे। हालांकि आप लोग बहुत ज़्यादा फीडबैक देते हो, व्हाट्सअप पे बच्चों के फीडबैक आते हैं, ईमेल पे फीडबैक आते हैं, कमेंट्स पे फीडबैक आते हैं, और सबके अच्छे रिस्पॉन्स है कोर्स को लेकर के। और ये चीज़ को देख करके मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि मैं जो सिखाना चाहता था वो बच्चे जो है सीख पा रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास में कमेंट है नेहा शाह का, कह रही है भैया आपने क्या 100% सिलेबस किया था अपने प्रिपरेशन के टाइम? देखो 100% is a myth, 100% तो कभी होता नहीं है, मेरे से तो कभी हुआ नहीं। हाँ, लेकिन हर चैप्टर मैंने छुआ जरूर था। छूने का मतलब है चैप्टर नहीं आता, चलो 2-3 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर की कर लिया। फील मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल नहीं आता, एक टच करके चले जाओ। वैसे अगर देखा जाए ना तो मेरा 40-50% सिलेबस ही हुआ था, सिलेबस होने को अगर देखा जाए तो। बट वैसे अगर देखा जाए तो मैंने हर चैप्टर खोल के जरूर रखा था, मतलब खोला, 2-4 लाइनें पढ़ ली, बंद कर दी, ऐसे कर करके मैंने सब टॉपिक टच कर लिया था। मतलब ऐसा नहीं है कि अरे चैप्टर ही कभी खोल के नहीं देखा, क्योंकि ये जब थॉट आ जाता है ना आपके दिमाग में, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में पड़ जाते हो, आप टेंशन में आ जाते हो। तो मैं जो है सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जैसे मुझे याद है मैं सेमीकंडक्टर के सिर्फ 2-4 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के करके चला गया था, ठीक है। इस तरीके के मैं बहुत सारे चैप्टर जो है सिर्फ PYQs करके चला गया था। मैं जो ये चीज़ मैं करता था, जो भी चैप्टर मुझे नहीं आता था मैं बस थोड़ा बहुत क्वेश्चंस देख लिया, थोड़ा बहुत करके एक फील आ गया कि हाँ अगर सेम सेम आएगा तो कर लेंगे, नहीं आएगा तो नहीं कर पाएंगे। लक्ष्य पटेल कह रहे हैं चीट कोड्स की प्लेलिस्ट की लिंक दे दो। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको महाराष्ट्र CET, Bengal JEE, NEET, सबके ट्रिक्स के वीडियोस अलग अलग प्लेलिस्ट के लिंक रहते हैं, और एक Tricks and Cheat Codes का ओरिजिनल प्लेलिस्ट भी है, उसका भी लिंक रहता है, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है। किसी भी ट्रिक वीडियो में चले जाओ, उसके डिस्क्रिप्शन में देखो आपको Tricks and Cheat Codes की प्लेलिस्ट जो है मिल जाएगी। लास्ट कमेंट है हमारे पास में यहाँ पर जेनॉन का, कह रहे हैं भैया आपके लेंस का पावर कितना है? -8 -9 के समथिंग है जो मेरे चश्मे का power at this point of time, and काफ़ी दिक्कतें रहती है आंखों में। सो मैं देख रहा हूँ किस तरीके से लॉन्ग टर्म में चीज़ों को सस्टेन किया जाए। काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है, पेन बहुत ज़्यादा होता है, आंखों से पानी भी बहता है। खैर अभी मैं लाइव क्लासेस वगैरह नहीं ले रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा आराम है पिछले 8-10 महीने से। पहले मैं लाइव वगैरह पढ़ाता था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी उस टाइम पे, तो मतलब दिन भर ही पानी बहता रहता था, ठीक है, क्योंकि लैपटॉप स्क्रीन पे कमेंट्स पढ़ना, ये सारी चीज़ें। पिछले 8-10 महीने से एक साल से जो है मैंने लाइव क्लासेस नहीं ली है, तो काफ़ी ज़्यादा बेटर हो गया है सिचुएशन। बट अगेन जैसे ये एग्जाम का सीज़न आता है तो मुझे काफ़ी ज़्यादा हैंडल भी करना रहता है, कोर्स के वीडियोज़ भी बनाने रहते हैं, यूट्यूब के वीडियोज़ बनाने रहते हैं, और अभी कंसिस्टेंटली वीडियोज़ बना रहा हूँ मैं, और कॉमेंट्स का भी रिप्लाई करता हूँ, बहुत सारी चीज़ें रहती है, लोगों से भी बात करता हूँ, सब कुछ मिला मिलू के थोड़ा आइस पे प्रेशर पड़ता है मेरा, प्लस स्क्रीन देखने की आदत सी भी है, तो वो सब चीज़ें भी थोड़ी सी ठीक करनी है। बट ओवरऑल जो है it is better than what it was 1.5 years ago, ठीक है। तो ये हमारे पास में टोटल 15-16 यहाँ पे कमेंट्स लिए हैं। इसी तरीके से आप लोग कमेंट्स करते रहो। डिस्क्रिप्शन में आपको जो है प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, प्लेलिस्ट का Tricks and Cheat Code जो आप लोग चाह रहे थे उसका लिंक मैं दे दूंगा, और साथ में आपको जो है मैं JEE main के कोर्स का लिंक भी दे दूंगा, जिस पे आप क्लिक करके डायरेक्टली पेमेंट प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हो, या फिर आप team से बात कर लो, व्हाट्सअप लिंक भी आपको दे दूंगा। आपको अगर कोई और एग्जाम में ज्वाइन करना है, बिटसैट हो गया, VIT हो गया, कोई से भी एग्जाम में आपको ज्वाइन करना है, MHTC, WBJ, आप टीम को मैसेज करके उसका जो है रेस्पेक्टिव पेमेंट लिंक लेकर के आप जो है एडमिशन ले सकते हो। इसी तरीके से कॉमेंट्स करते रहो। अगले हफ्ते अगले संडे को फिर से हम लोग मिलेंगे अगले संडे, और ये सारे top comments जो है ये अलग से top comments की प्लेलिस्ट में जो है एडअप होते रहते हैं। बहुत ज़्यादा मज़ा आता है यार हर संडे को, ठीक है। फ्राइडे नाइट बोल रहा हूँ, Saturday night is the best night for me, because पता रहता है अगले दिन क्या बनाना है, है ना। और वरना हर रोज़ सोचना पड़ता है अगले दिन क्या बनाएंगे, अगले दिन क्या बनाएंगे। लेकिन संडे को जब सुबह उठते हैं तो लगता है आहा चिल है, आज तो top comments बनाना है, बड़ा मतलब कंटेंट रेडी है, बस फटाफट से बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस उठाओ, बढ़िया बढ़िया कमेंट्स उठाओ, बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाओ, मजा करो, ठीक है। बाकी तो बस यही बात है। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।